हाय दोस्तों, मैं विकास मौर्य स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel thebestknowledgeofthings में। फ्रेंड्स, आज हम आपको SSC GD का पूरा सिलेबस बताएंगे ए टू जेड। फ्रेंड्स, हम जनरल नॉलेज से स्टार्ट करते हैं। जनरल नॉलेज में हमको पढ़ना है भारत और उसके पड़ोसी देश। भारत और उसके पड़ोसी देश मतलब भारत के साइड में जो है, जैसे पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, अफगानिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, इन सभी चीज़ देशों के बारे में हमें पढ़ना है। फ्रेंड्स, हमारा जो दूसरा टॉपिक रहेगा वो रहेगा खेल। खेल जितने भी हमारे भारतीय खेल हैं उसके बारे में पढ़ना है, उनके पुरस्कार के बारे में पढ़ना है। इतिहास, हिस्ट्री, हमारे भारत की जो भी हिस्ट्री है, क्रांतियाँ हुई हैं, वो सभी के बारे में हमको हिस्ट्री में पढ़ना है। और फ्रेंड्स, हमें पढ़ना है भारत की संस्कृति के बारे में, किस राज्य के कौन से, किस राज्य में कौन से डांस है, कौन सा कथक है, जैसे अपने उत्तर प्रदेश में कथक फेमस है। और हम पढ़ेंगे भारत का भूगोल, जिसमें हम कई रेखाएं पढ़ेंगे, नदियां पढ़ेंगे, पर्वत चोटियां पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। आर्थिक दृश्य। आर्थिक दृश्य, भारत की इकोनॉमी के बारे में हम पढ़ेंगे। बजट कब पेश होता है, कौन पेश करता है, कितना बजट किस सन में आया, ये सभी चीज़ें हम आर्थिक दृश्य में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, सामान्य राजनीति जो हमारी भारत की पॉलिटी है, जैसे हमारे प्रधानमंत्री को कौन सेलेक्ट करता है और राष्ट्रपति को शपथ किस कौन दिलाता है, ये सभी के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। और फ्रेंड्स, हम पढ़ेंगे भारतीय संविधान। भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं, किस अनुच्छेद से क्या कार्य होते हैं, हमारी प्रस्तावना क्या है भारतीय संविधान का, इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चंस हम पढ़ेंगे। और फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, हम पढ़ेंगे वैज्ञानिक अनुसंधान। वैज्ञानिक अनुसंधान जैसे कि हमारा डेवलपमेंट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन वगैरह, पशुपालन, ये सभी चीज़ें हमारी वैज्ञानिक अनुसंधान में आती हैं। फ्रेंड्स, हमें सामान्य विज्ञान पढ़ना है, जिसमें हमारा तीन विग-, टॉपिक रहेगा, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान। फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा अगर कुछ चैप्टर आते हैं तो नए अपडेट के बाद हम आपको ज़रूर खबर करेंगे। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, हम पढ़ते हैं अब मैथ का सिलेबस। मैथ में पहला चैप्टर हमको पढ़ना है संख्या प्रणाली और संख्या श्रृंखला, जिसको हम number system and number series कहते हैं। फ्रेंड्स, पिछली बार यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन आए थे, लेकिन अब की बार क्या है कि ये हमारे लिए रामबाण होने वाला है।
और संपूर्ण संख्याओं की गणना, जैसे प्राकृतिक संख्या कौन सी है, प्राकृतिक पूर्णांक कौन से हैं और सम संख्याएं कैसी कौन है, विषम संख्याएं कौन है, अभाज्य संख्याएं कौन है, ये सारी चीज़ें हमको संपूर्ण संख्याओं की गणना में पढ़ना है। फ्रेंड्स, हम दशमलव अंश पढ़ेंगे, डेसिमल नंबर्स पढ़ेंगे और संख्याओं भिन्न के बीच संबंध, जैसे एक बटे दो प्लस एक बटे तीन का मान क्या आएगा, इन सभी के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद आता है मौलिक अंक गणित, जिसे हम अर्थमेटिक कहते हैं। इसमें आपका कई चैप्टर्स आ जाते हैं, सारे नॉर्मल चैप्टर रहेंगे। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे परसेंटेज। फ्रेंड्स, आपने अगर परसेंटेज अच्छे से पढ़ लिया तो आप हंड्रेड परसेंट नाइन्टी प्लस करके आएंगे एग्ज़ाम में। फ्रेंड्स, हम आगे चलते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स अनुपात और समानुपात। यहाँ से भी हर पेपर में तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद हम पढ़ेंगे औसत, जिसे एवरेज कहते हैं। फिर हम पढ़ेंगे ब्याज। ब्याज में हम पढ़ेंगे सिंपल इंटरेस्ट, एसआई और सीआई। फ्रेंड्स, उसके बाद हम पढ़ेंगे लाभ एंड हानि, जिसे हम प्रॉफिट एंड लॉस कहते हैं। फ्रेंड्स, अगर प्रॉफिट एंड लॉस, ब्याज और प्रतिशत आपने अच्छे से पढ़ लिया तो आप पाँच क्वेश्चन परसेंटेज से, पाँच क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस से और पाँच क्वेश्चन आप ब्याज से करके आएंगे। उसके बाद पढ़ेंगे हम छूट, डिस्काउंट के बारे में। फ्रेंड्स, हम आगे चलते हैं। मैथ्स के कुछ और चैप्टर्स हैं, जैसे हमारा क्षेत्रमिति हो गया और समय और कार्य हो गए, समय और दूरी हो गए। फ्रेंड्स, यहाँ से हमें दो दो क्वेश्चंस हर एग्ज़ाम में मिलते हैं। फ्रेंड्स, अब हम पढ़ने वाले हैं, जानेंगे रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में हमारा पहला चैप्टर है एनालॉजी, उसके बाद है सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस, उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं स्पिरिचुअल विजुअलिटी, उसके बाद स्पिरिचुअल ऑपरेशंस। फ्रेंड्स, उसके बाद हम पढ़ेंगे डिस्क्रिमिनेशंस, ऑब्जर्वेशंस, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट, जिसे हम ब्लड रिलेशन भी कहते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे अर्थमेटिकल रीजनिंग, जिसमें मिसिंग नंबर वगैरह सारे चैप्टर्स आते हैं जो अर्थमेटिकल से रिलेटेड हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद हम आगे चलेंगे, हम पढ़ेंगे फिगर्स क्लासिफिकेशंस, जिसमें हमारे सारे फिगर्स रहते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे अर्थमेटिकल नंबर सीरीज़, फिर non verbal reasoning. Non verbal reasoning को हमें अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद हम पढ़ेंगे विजुअल मेमोरी, फिर कोडिंग और डिकोडिंग। कोडिंग और डिकोडिंग दोस्तों दो क्वेश्चन हमें ज़रूर दे के जाएगा। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। अब हम जानते हैं हिंदी के सिलेबस।
हिंदी में हमें पढ़ना है वर्तनी की सामान्य अशुद्धियाँ तथा शब्दों के रूप। फ्रेंड्स, यहाँ से तीन क्वेश्चन हमेशा आता है। उसके बाद शब्दों के बहुवचन पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, इसे अच्छे से पढ़ के जाइएगा, बहुत कंफ्यूजन करता है। फिर हमको पढ़ना है किसी वाक्य को अन्य लिंग में परिवर्तन। फ्रेंड्स, ये दो क्वेश्चन आता है लेकिन हमेशा गलत करवा के जाता है, इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। फिर हम पढ़ेंगे मुहावरा। मुहावरे में मुहावरे का मतलब होता है सामान्य बोलचाल की भाषा, जैसे सीने पे सांप लोटना, ये सभी हमको यहाँ पढ़ना है। फिर हम पढ़ेंगे लोकोक्तियाँ तथा उनका अर्थ। लोकोक्तियाँ भी फ्रेंड्स उसी तरह से होती हैं जैसे कि मुहावरे होते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है इनमें। फिर हम पढ़ेंगे शुद्ध वाक्य के शुद्ध रूप, मतलब वाक्य गलत सलत रहेंगे उसको हमको बताना है कि शुद्ध कौन सा है, या फिर उसमें आता है इसमें से गलत वाक्य कौन सा है। चार ऑप्शन आपको दिया रहेगा, जिसमें से एक ऑप्शन आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, हम पढ़ेंगे उसके बाद विलोमार्थी शब्द, जैसे किसी भी शब्द का विलोम पढ़ना है हमें, भला का बुरा, आसमान का पृथ्वी, इस तरह से। फिर हमको पढ़ना है समानार्थी शब्द। समानार्थी शब्द में एक शब्द के समान अर्थ होते हैं, या फिर दो शब्द, तीन शब्द, कोई भी शब्द हो, सभी का अर्थ समान हो, यह हम समानार्थी शब्द में पढ़ेंगे। फिर हमको पढ़ना है पर्यायवाची शब्द। फ्रेंड्स, पर्यायवाची हमेशा से तीन नंबर देता आया है। फिर हम पढ़ेंगे अनेक शब्द के लिए एक शब्द। उसके बाद हम पढ़ेंगे कहावतें, फिर संधि विच्छेद। फ्रेंड्स, इसमें टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे विच्छेद होना चाहिए था। संधि विच्छेद से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, पिछले दो साल में एक भी नहीं आया था, अब की बार शायद एसएससी इसको निकाल दे। उसके बाद हम पढ़ते हैं फ्रेंड, क्रिया से भाव संज्ञा, भाववाचक संज्ञा बनाना। क्रियाएं दी रहेंगी, उससे हमको एक भाववाचक संज्ञा बनाना है, जिससे कि एक कोई भी नंबर हो, कोई भी शब्द हो, उसका एक भाव निकले। फ्रेंड्स, उसके बाद हम पढ़ेंगे रचना और रचयिता। फ्रेंड्स, इसको ज़रूर पढ़िएगा, इससे आपका जीके में भी कुछ क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, उसमें आता है इस बुक के लेखक कौन है, और इसी तरह से हिंदी में भी हमारा दो नंबर ज़रूर देता है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, thebestknowledgeofthings को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको यह वीडियो कैसा लगा। फ्रेंड्स, इसी तरह हम इंटरेस्टिंग बात चीज़ें आपको लेके आते रहेंगे। फ्रेंड्स, ये हमारे चैनल का सिंबल है।